Hello everyone, welcome again. This is class number 11 of geography PYQs. Geography में हम यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे थे और 10 क्लास हमारी ऑलरेडी हो चुकी हैं। क्लास का टाइमिंग जैसा कि हमने बताया है, डेली क्लास होती है 8 पीएम पर, इवनिंग में 8 बजे क्लास देखने को मिलती है। तो आज की क्लास बेसिकली हमारी रहने वाली है Rainfall के ऊपर। Rainfall यानी वर्षा के ऊपर, भारत में कैसे कैसे वर्षा होती है उसके पैटर्न से आधारित यहाँ पर क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर में आए गए हैं, चाहे वो बीपीएससी हो, यूपीपीएससी हो, यूपीएससी हो, आरपीएससी हो, यूपीपीएससी आरओ एआरओ हो, जहां भी ये क्वेश्चंस लगे हैं वो सब हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, India gets maximum rainfall mainly from. Bharat में जो मुख्य वर्षा होती है, मुख्यतः वर्षा होती है, वो कौन से मानसून से होती है? नॉर्थ ईस्ट मानसून से होती है, रिट्रीटिंग मानसून मीन्स लौटता मानसून, रिट्रीटिंग का मतलब होता है लौटता हुआ मानसून, या यहाँ पर उत्तरी पूर्वी, उत्तरी पूर्वी मानसून, या साउथ वेस्ट मानसून जो दक्षिण पश्चिमी मानसून बोलते हैं, या कन्वेक्शनल Rainfall जिनको संवहनीय वर्षा बोलते हैं, संवहनीय वर्षा। तो किसकी वजह से ज्यादा यहाँ पर वर्षा देखने को मिलती है? प्रीवियस क्लास में हमने बताया था इंडिया में मोस्टली जो वर्षा होती है यहाँ पर जो साउथ वेस्ट मानसून होता है इसके कारण होती है। तो करेक्ट आंसर इसमें ऑप्शन सी हो जाएगा, साउथ वेस्ट मानसून से सबसे ज्यादा वर्षा भारत में देखने को मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the state which receives maximum rainfall due to north east monsoon is. निम्नलिखित में से कौन से राज्य में यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट मानसून से वर्षा देखने को मिलती है? ये जैसे पेनिनसुलर पठार है, यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, नॉर्थ ईस्ट मानसून है। नॉर्थ ईस्ट मानसून बेसिकली सर्दियों में देखने को मिलेगा, अक्टूबर नवंबर दिसंबर के महीने में, ठीक है। इसे बोलते हैं लो-, लौटता हुआ मानसून या नॉर्थ ईस्ट मानसून। तो नॉर्थ ईस्ट मानसून से सबसे ज्यादा वर्षा कहाँ पर होती है? आसाम, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा या तमिलनाडु। देखिए तमिलनाडु में जो 50 से 60% वर्षा मेनली देखने को मिलती है, कब? अक्टूबर से दिसंबर महीने में। यहाँ पर जो सर्दियों के महीने होते हैं तमिलनाडु में, हालांकि इतनी सर्दी नहीं होती है, तो सर्दियों के महीने में यहाँ पर वर्षा ज्यादा देखने को मिलती है नॉर्थ ईस्ट मानसून की वजह से। तो करेक्ट आंसर इसमें क्या हो जाएगा? Option C, Tamil Nadu is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the following states gets the highest average annual rainfall. नीचे चार राज्य दिए गए हैं, इन चार राज्यों में बताना है कि मैक्सिमम रेनफॉल किस राज्य में होती है। क्वेश्चन पूछा गया था यूपीपीसीएस मेंस 2016 में। अगर उस टाइम के आंकड़ों की बात करें तो उस टाइम का आंसर होगा सिक्किम, लेकिन अब के डेटा के हिसाब से अगर देखें तो करेक्ट आंसर हो जाएगा केरला। केरला में कितनी बारिश देखने को मिलती है? यहाँ पर तीन हजार छह सौ छह पॉइंट एम एम, यहाँ पर तीन हजार छह सौ छह पॉइंट तीन एम एम वर्षा देखने को मिलती है। इसके बाद सिक्किम का नंबर आता है तीन हजार तैतालीस पॉइंट तीन एम एम। अब इनको सेंटीमीटर से डिवाइड करना है तो टेन से, और सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो टेन से डिवाइड कर देना, वो सेंटीमीटर आ जाएगा। तो यहाँ एम एम हम बता रहे हैं। इसके बाद अगर अरुणाचल में देखें तो दो हजार आ-, दो हजार तिरासी पॉइंट आठ एम एम वर्षा देखने को मिलती है और जम्मू एंड कश्मीर में इन चारों में सबसे कम आठ सौ चौरानवे पॉइंट सात एम एम वर्षा देखने को मिलती है। यहाँ पर नियरली नब्बे सेंटीमीटर के आसपास, यहाँ पर नियरली तीन सौ साठ सेंटीमीटर के आसपास, यहाँ पर तीन सौ चार सेंटीमीटर के आसपास और यहाँ पर दो सौ आठ सेंटीमीटर के आसपास वर्षा देखने को मिलती है। तो सबसे ज्यादा केरला हो जाएगा अगर प्रेजेंट सिनेरियो में देखें, सेकंड सिक्किम। लेकिन जब क्वेश्चन पूछा गया था तो करेक्ट आंसर था इसका सिक्किम। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which among the following pairs of places have most marked differences in total annual rainfalls even though located approximately along the same latitude. ठीक है, यहाँ पर दो दो स्टेट के पेयर दिए गए हैं, दो दो सिटी के पेयर दिए गए हैं और वहां पर बताना है कि किन दो जगह में ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है टोटल एनुअल रेनफॉल का। ठीक है, जो वर्षा का अंतर है, ठीक है, किन दो जगह पर देखने को मिलता है। ऑप्शन है बेंगलुरु चेन्नई, दोनों साउथ के स्टेट है। मुंबई विशाखापट्टनम, ये एक तरह से सेंट्रल इंडिया के हो जाएंगे। अजमेर शिलोंग, अजमेर का है राजस्थान में और शिलोंग है मेघालय के कैपिटल, एंड नागपुर और कोलकाता। तो ये आईएएस प्री 1993 में क्वेश्चन आया था। देखिए अजमेर कहाँ है? राजस्थान में, तो अजमेर में इतनी वर्षा देखने को नहीं मिलती, लेकिन जो शिलोंग है, शिलोंग किसकी कैपिटल है? मेघालय की। और मेघालय के बारे में पता ही है आपको, गारो खासी जयंतिया, तीन पहाड़ियां, गारो खासी और जयंतिया, तीन पहाड़ियां हैं, यहाँ पर काफी वर्षा देखने को मिलती है। और शिलोंग कहाँ पर है? शिलोंग भी मेघालय में। तो एवरेज जो यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिलेगा दो इन जगह पर, अजमेर और शिलोंग में देखने को मिलेगा। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Option C.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the average annual temperature of a meteorological station is 26 degree Celsius. यहाँ पर एवरेज एनुअल टेम्परेचर बोला गया है कितना, 26 degree centigrade and its average rainfall is 63 centimetre and the annual range temperature is 9 degree centigrade. ठीक है, यहाँ पर बोला है एवरेज एनुअल तापमान कितना होता है 26 डिग्री सेल्सियस, और जो एवरेज वार्षिक वर्षा होती है एनुअल Rainfall तिरसठ सेंटीमीटर, और एनुअल रेंज टेम्परेचर कितना 9 डिग्री सेल्सियस होता है। तो उस स्टेशन का नाम बताना है। ठीक है, तो उसका करेक्ट आंसर इलाहाबाद, चेरापूंजी, कोलकाता या चेन्नई। देखिए चेन्नई में एनुअल यहाँ पर सर्दियों में भी क्या है, इतनी सर्दी नहीं होती है, गर्मी सी रहती है, टी शर्ट आप पहन सकते हो, और गर्मियों में भी इतनी गर्मी नहीं होती। तो यहाँ पर जो टेम्परेचर का डिफरेंस है 9 डिग्री सेल्सियस तक ही ऊपर नीचे होता है, और यहाँ पर एवरेज एनुअल टेम्परेचर 26 डिग्री सेल्सियस होता है। तो इलाहाबाद में तो काफी कम हो जाता है, चेरापूंजी में भी, कोलकाता में भी। करेक्ट आंसर इसका होगा चेन्नई। और यहाँ पर एनुअल Rainfall भी कितनी तिरसठ सेंटीमीटर तक देखने को मिलती है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, which one of the following is the correct sequence of the given Indian cities in the decreasing order of their normal annual rainfall. यहाँ पर सिटी लगाना है जहां पर वर्षा ज्यादा होती है, तो यहाँ पर घटते क्रम में डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना है। पहले जहां पर वर्षा ज्यादा होती है वो लगाना है, देन इसके बाद घटते क्रम में लगाना है। तो सबसे ज्यादा वर्षा कहाँ देखने को मिलेगी, यहाँ पर साउथ के स्टेट में कोच्चि में देखने को मिलेगी। ठीक है, दो में कोच्चि आ रहा है, कोलकाता में सबसे ज्यादा देखने को नहीं मिलेगी, तो कोच्चि में सबसे ज्यादा देखने को मिलेगी, देन इसके बाद कोलकाता में देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर बात आती है दिल्ली और पटना की, क्या पटना में ज्यादा बारिश होगी या दिल्ली में ज्यादा होगी? तो अगर दोनों का Rainfall देखें तो पटना में कितनी देखने को मिलती है, 109 सेंटीमीटर के आसपास, और दिल्ली में कितनी देखने को मिलती है, 90 सेंटीमीटर के आसपास। तो थर्ड पे क्या जाएगा, पटना आ जाएगा, फोर्थ पे आएगा दिल्ली। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। वर्षा यहाँ पर Kochi, then Kolkata, Patna and इसके बाद दिल्ली हो जाएगा। Correct answer is option C. Next question अच्छा क्वेश्चन है, काफी बार पूछा जाता है अलग अलग एग्जाम्स में। मैंगो सार, यहाँ पर मैंगो सार पूछा है कि मैंगो सार क्या है। ठीक है, इसको आम्र वर्षा बोलते हैं। आम्र मैंगो सार क्या है, सावर ऑफ मैंगोज की आम गिरते हैं, आमों की वर्षा, ठीक है, या फिर ड्रॉपिंग ऑफ मैंगोज, आमों का टूटना, या rainfall in March April in Bihar and Bengal, Bihar और बंगाल में वर्षा का होना मार्च अप्रैल के महीने में, या क्रॉप ऑफ मैंगोज। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये कहाँ बीपीएससी प्री में आया था फोर्टी थर्ड बीपीएससी प्री 1994 में। तो उसका करेक्ट आंसर क्या माना था? क्रॉप ऑफ मैंगोज। कहां पर होती है ये? कर्नाटका और केरला स्टेट में देखने को मिलती है मॉनसून से पहले, इसलिए इसको मैंगो सार बोलते हैं, प्री मॉनसून सार बोलते हैं इसको, ठीक है। मैंगो सार या प्री मॉनसून सार इसको बोला जाता है, प्री मॉनसून सार, ठीक है, प्री मॉनसून सार। इस और इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D, crop of mangoes. ये किससे रिलेटेड है? आम की खेती से रिलेटेड है। Next, among the following places which one gets the least rainfall. निम्नलिखित जगह से कौन सी में कम वर्षा देखने को मिलती है? तो इंडिया की बात करें, सबसे कम वर्षा कहां पर होती है? लेह में होती है। लेह में बहुत कम वर्षा, जैसलमेर से भी कम होती है। जैसलमेर में आपको 31 सेंटीमीटर के आसपास देखने को मिल जाएगी, लेकिन लेह में कितना, नियरली 4 सेंटीमीटर के आसपास ही वर्षा देखने को मिलती है। सबसे शुष्क यही क्षेत्र माना जाता है, Leh is the correct answer. Next है, which one of the following places has the lowest annual rainfall. यहाँ पर किस जगह पर, यहाँ पर लो, लोएस्ट एनुअल Rainfall किसमें सबसे कम वर्षा देखने को मिलती है? अभी हमने बताया है लेह कहां पर है? लद्दाख यूनियन टेरिटरी में है। लद्दाख यूनियन टेरिटरी में Leh is the correct answer. Next question है, चेरापूंजी इज लोकेटेड इन। देखिए मेघालय के बारे में हमने बताया कि मेघालय में क्या है, तीन पहाड़ियां हैं और यहाँ पर वर्षा देखने को मिलती है। मेघालय में तीन पहाड़ियां हैं, गारो, खासी, जयंतिया। क्रम भी पूछ लिया जाता है, गारो, खासी और जयंतिया, ये तीन पहाड़ियां हैं, वर्षा देखने को मिलती है। अगर पूरे देश में पूछे सबसे ज्यादा वर्षा कहाँ होती है? मासिनराम में। कहाँ होती है? माउसिनराम में, माउसिनराम में। उसके बाद फिर चेरापूंजी में। चेरापूंजी किस राज्य में है? चेरापूंजी है मेघालय में। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी होगा, Meghalaya is the right answer. Next, the highest rainfall in India occurs in. Bharat में सबसे ज्यादा वर्षा कब होती है, कब देखने को, कहाँ देखने को मिलती है? ठीक है, कब देखने को मिलती है पूछे तो साउथ वेस्ट मानसून से ज्यादा देखने को मिलती है। और कहाँ? पश्चिमी घाट, हिमालयन रीजन और मेघालय, इन तीन जगह पर देखने को मिलती है। तो पश्चिमी घाट जैसा कि हमने बताया है क्यों होती है, क्योंकि यहाँ पर ऊंची ऊंची पहाड़ियां हैं, इनसे टकराकर हवा क्या है, जो मानसूनी हवा आती है यहाँ पर सीजनल विंड्स, वो क्या है ऊपर की तरफ, जैसे देखिए ऐसे समझाते हैं, ये पहाड़ियां हैं, हवा इससे टकराई तो ऊपर की तरफ जाएगी, हवा क्या है ऊपर की तरफ जाएगी, ऊपर जाकर कंडेंस हो जाएगी, कंडेंस हो जाएगी, ठीक है। कुछ टाइम के बाद कंडेंस होने के बाद फिर यहाँ पर वर्षा होने लगेगी। सबसे ज्यादा वर्षा फिर एक तो पश्चिमी घाट पे, एक हिमालयन रीजन पे, क्योंकि बैरियर मिल जाता है ना यहाँ पर, हिमालय बैरियर मिलेगा, हवा फिर ऊपर जाएगी, कंडेंस होगी, कंडेंस होने के बाद फिर वर्षा करा देगी। सेम तीन पहाड़ियां मेघालय में, वो भी बैरियर का काम करेंगे। तीन पहाड़ियां हैं, गारो खासी जयंती है, तो ये भी बैरियर का काम करेंगे, हवा ऊपर जाएगी, कंडेंस होगी, फिर बारिश होगी। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। यही रीजन है कि इन क्षेत्र में सबसे ज्यादा वर्षा देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India has an abundant volume of rainfall but is still regarded as a thirsty land. Bharat में अच्छी मात्रा में वर्षा देखने को मिलती है, लेकिन फिर भी भारत को प्यासी भूमि बोला जाता है। इसका क्या रीजन है? Rapid run off of water, पानी का तेजी से बह जाना, ठीक है, पानी का तेजी से बह जाना, या quick evaporation of rain water, वर्षा का जो पानी होता है इसका वाष्पीकरण बन जाना, वाष्पीकरण इवोपरेट हो जाना, या थर्ड वन है concentration of rainfall during a few months only, जो भारत में वर्षा होती है कुछ ही महीनों में होती है। तो ये इन तीन रीजन दिए गए हैं, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑल ऑफ the above, तीनों ही रीजन सत्य हैं, क्योंकि पानी भी तेजी से बह जाता है, इवोपरेट भी हो जाता है, और बारिश क्या है चार तीन चार महीनों में ही ज्यादा देखने को मिलती है, उसके अलावा फिर क्या है वर्षा देखने को इतना नहीं मिलती है, इसी वजह से क्या है भारत को प्यासी भूमि बोला जाता है। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following water management strategy in India is cost efficient या कॉस्ट इफेक्टिव। इनमें से कौन सी वाटर मैनेजमेंट स्ट्रेटजी भारत में कॉस्ट इफेक्टिव है? Improvement of fluidity system, fluidity system का इंप्रूवमेंट, या treatment and use of waste water, या रेन वाटर हार्वेस्टिंग, या recycling and reuse of water. UPPCS mains 2000 में, 2011 में आया था। तो जो पानी को हार्वेस्ट किया जाता है वो क्या है, कॉस्ट इफेक्टिव है, तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। रेन वाटर हार्वेस्टिंग क्या है भारत में कॉस्ट इफेक्टिव है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Option number C is the correct answer. तो इसके लिए अलग टैंक भी बनाए जाते हैं, टैंक का यूज किया जाता है किस लिए? रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए। और यहाँ पर क्या है, छत पर इस तरह की छत बना दी जाती है कि वर्षा हो जिससे पानी स्टोर हो जाए, फिर पाइप लगाकर, पाइप लगाकर यहाँ पर एक गड्ढा बना दिया जाता है, उसमें हार्वेस्ट कर लिया जाए, ठीक है। इस तरह से अलग-अलग टेक्निक बनाई जाती हैं, ठीक है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए। और इसमें नंबर वन कौन सा राज्य है? तमिलनाडु राज्य रेन वाटर हार्वेस्टिंग में, ठीक है। अग्रणी राज्य कौन सा है? तमिलनाडु।
नेक्स्ट है which of the following areas have an average of two hundred M M rainfall in India. ठीक है, इसमें से किस क्षेत्र में 20 सेंटीमीटर एवरेज Rainfall देखने को मिलती है? तो ऑप्शन दिए गए हैं आपको केरला, तमिलनाडु, कर्नाटक, या जम्मू कश्मीर, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, बिहार या आसाम, मणिपुर, त्रिपुरा। तो 20 सेंटीमीटर जो वर्षा है सबसे कम कहाँ इन चारों ऑप्शन में देखने को मिलेगी? जम्मू कश्मीर में। ठीक है, जब 1994 में तो क्या जम्मू कश्मीर एक अलग स्टेट था, अब तो हालांकि इस क्या है लद्दाख, ये दो यूनियन टेरिटरी हो गई है, एक जम्मू एंड कश्मीर और एक आपका लद्दाख। तो सबसे कम वर्षा इस क्षेत्र में ही देखने को मिलेगी 20 सेंटीमीटर के आसपास। नेक्स्ट क्वेश्चन है by which monsoon does Jharkhand receive rainfall. Jharkhand में कौन से मानसून से वर्षा देखने को मिलती है? यहाँ ऑप्शन दिए गए नॉर्थ ईस्ट मानसून, तो झारखंड की लोकेशन देखें तो बिहार के आसपास है, तो झारखंड की लोकेशन इस क्षेत्र में देखने को मिल जाती है, उड़ीसा का पड़ोसी राज्य है। तो यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट मानसून या south west monsoon, north west monsoon या नन ऑफ द अबव. तो ये साउथ वेस्ट मानसून से ही वर्षा होती है कहां पर? झारखंड राज्य में भी। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन बी हो जाएगा, साउथ वेस्ट मानसून। यहाँ पर एक मैप दिए गए हैं, ये कुछ शेडेड एरिया है, ये शेडेड एरिया है। बताना है कि the mean annual rainfall in the shaded part of India varies from, यहाँ पर कितनी वर्षा देखने को मिल जाती है। तो इस क्षेत्र में जिसमें पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड और आपका उत्तराखंड वाला एरिया, बंगाल वाला एरिया, ये एरिया देखने को मिलते हैं। और इन एरिया में वर्षा कितनी देखने को मिलती है? 100 सेंटीमीटर से 150 सेंटीमीटर के आसपास। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 17, when there is very heavy rainfall in the Pushkar hills where does flood occurs. जब पुष्कर पहाड़ी पर वर्षा हैवी Rainfall देखने को मिले मिलती है तो बाढ़ कौन से क्षेत्र में आती है? तो वो ये करेक्ट आरपीएससी आरएएस का ये लिया गया है क्वेश्चन, आरएएस में आया था 2008 में। तो बालोतरा वो जगह है जहां पर वो क्या है, बाढ़ देखने को मिल जाती है। बालोतरा कहां पर है? बाड़मेर जिले में है, बाड़मेर जिले में। और बालोतरा ही वही जगह है जहां से लूनी नदी का पानी, लूनी नदी का पानी कैसा हो जाता है? खारा हो जाता है। बालोतरा से ही लूनी नदी का पानी क्या है? खारा हो जाता है यहाँ से खारा, इसलिए लूनी नदी को क्या है, मीठी और खारी रिवर भी बोला जाता है। कौन सी नदी को? लूनी नदी को। ठीक है, तो बालोतरा जगह याद रखना, यहाँ से ही नमकीन पानी हो जाता है, खारा पानी लूनी नदी का, और बालोतरा में ही बाढ़ आती है जब पुष्कर हिल पर हैवी रेनफॉल देखने को मिलती है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A rainy day as defined by Indian Meteorological Department is a day when the rainfall at a point received. Bharat में आईएमडी द्वारा, Indian meteorological IMD Indian meteorological department द्वारा रेनी डे किस डे को घोषित किया जाता है जब वर्षा कितनी हो? 24 घंटे में 0.5 mm या 24 घंटे में 1.1 mm से 1.5 mm, 24 घंटे में 1.6 mm से 2 mm या 2.5 mm से ऊपर। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ढाई mm से जहां वर्षा एक दिन में ज्यादा हो जाती है उसको क्या है, रेनी डे बोला जाता है। करेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन है, याद रखना। ढाई mm से ज्यादा वर्षा को क्या है, रेनी डे घोषित कर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है असर्शन और रीजन। असर्शन में बोला गया है the monsoonal rainfall decrease as one goes towards the west and north west in the Ganga plain. जो मानसून रेनफॉल है डिक्रीज होती है कहां से? जब वेस्ट से हम किधर जाते हैं, one goes towards the west and north west in the Ganga plain. तो ये क्या हो जाएगा स्टेटमेंट, पहली स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगी। मानसून रेनफॉल डिक्रीज होती जाती है, ठीक है, जैसे ही हम वेस्ट से किधर जाते हैं, नॉर्थ वेस्ट की तरफ जाते हैं, नो वेस्ट से नॉर्थ वेस्ट से लेकर गंगा प्लेन की तरफ जाते हैं तो मानसून रेनफॉल डिक्रीज होती जाती है। Reason, the moisture bearing monsoonal winds go higher as one moves up in the Ganga plain. तो यहाँ पर जो मॉइस्चर बियरिंग मॉनसूनल विंड्स होती हैं वो हायर चली जाती हैं, ठीक है, गंगा प्लेन में। और अब यहाँ पर बोला गया है स्टेटमेंट, हालांकि दोनों सही है, वन भी सही है और टू भी सही है, लेकिन यहाँ पर वन टू को क्या है एक्सप्लेन नहीं करता है, ठीक है। Both A and R true but R is not the correct explanation of A. यहाँ पर दिए गए monsoon rainfall decrease as one goes toward the west and north west in the Ganga plain सही है। The moisture bearing monsoonal winds go higher as one moves up in the Ganga plain, ये भी सही है, ठीक है। ये जस्टिफाई करता है इस चीज को, क्या है, जस्टिफाई कर रहा है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी नहीं आएगा क्योंकि दोनों ही क्या है, गंगा प्लेन से दिए गए हैं और मानसून से दिए गए हैं, तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। Both A and R true and R is the correct explanation of A. Correct answer क्या होगा, ऑप्शन ए हो जाएगा इसमें, ठीक है।
जो वेस्ट प्लेन है पंजाब में वर्षा कितनी देखने को मिलती है, 60 सेंटीमीटर के आसपास, और जो गंगा प्लेन है वहां कितनी हो जाती है, 150 सेंटीमीटर के आसपास। तो ईस्ट वाला जो पार्ट है वहां पर वर्षा ज्यादा देखने को मिलती है और वेस्ट के मुकाबले थोड़ा ज्यादा देखने को मिलती है ईस्ट की तरफ। तो यही बोला है कि the monsoonal rainfall decrease as one goes towards the west and north west in the Ganga plain. तो ये बोला गया गंगा प्लेन से जब वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट की तरफ आते हैं, यहाँ पर इस तरह से बोला गया है। ठीक है, करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। यहाँ एक मैप दिया गया है, इंडिया का मैप दिया गया है। अब इसमें क्या पूछा है, द मैप शोज, मैप क्या प्रदर्शित करता है, क्या ये आइसो हाइट को शो कर रहा है या ऑल इंडिया वाटर डिवाइड या a combination of national highways या a combination of major highways route. देखिए ये हाईवे रूट और नेशनल हाईवेज को तो प्रदर्शित नहीं करता है, तो ये क्या कर रहा है, वाटर डिवाइड को प्रदर्शित कर रहा है। All India water divide line है ये। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, फैक्चुअल क्वेश्चन है ये भी। Next, match list one with list two. एक तरफ लिस्ट वन दी है, एक तरफ लिस्ट टू दी है। लिस्ट वन में क्या है, क्लाइमेटिक कंडीशन दिया है, लिस्ट टू में रीजन दिया है। Chennai is warmer than Kolkata, ये ठीक है। स्नोफॉल इन हिमालय किसकी वजह से होती है, हिमालय में जो बर्फबारी होती है वो ऊंचाई की वजह से, एल्टीट्यूड ऊंचाई की वजह से होती है, बिल्कुल सत्य है। ठीक है, बी का क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। बी का टू किसमें है, देखिए बी का टू एक तो सी में है और एक ए में है, तो दो स्टेटमेंट आप एलिमिनेट कर सकते हो। इसके बाद अगर देखें तो rainfall decrease from West Bengal to Punjab, rainfall decrease होती है वेस्ट बंगाल से आप पंजाब की तरफ जाओगे तो ये डिस्टेंस फ्रॉम द सी हो गया, सी का फोर्थ हो गया। देखिए सी का फोर्थ किसमें है, तो दोनों में है, सी का फोर्थ ए में भी है और सी में भी है, तो अब तक दोनों सही है। Sutlej Ganga plain get some rain in winter, Sutlej Ganga plain में सर्दियों में वर्षा किसकी वजह से, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से, तो डी का थ्री हो जाएगा, डी का थ्री हो जाएगा, तो यहाँ फाइव है तो three, C is the correct answer. C क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ए का क्या है, फिफ्थ। चेन्नई क्या है, वार्मर है कोलकाता के कंपेयर कंपैरिजन में, किसकी वजह से, लैटिट्यूड की वजह से, क्योंकि यहाँ पर जो चेन्नई है ये कहाँ आता है, जीरो डिग्री से थोड़ा ऊपर ही आता है, आठ डिग्री चार मिनट है ना हमारा ये कन्याकुमारी, तो इससे ऊपर की तरफ आ जाता है, तो बारह डिग्री के आसपास चेन्नई यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ग्यारह बारह डिग्री के आसपास यहाँ पर तापमान ज्यादा रहता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the hallmark of watershed development in the semi arid regions of India is. तो यहाँ पर हॉलमार्क दिया है watershed development in the semi arid region of India is. तो सेमी एरिड रीजन को आप कैसे पहचानोगे, ठीक है, तो उसके, उससे रिलेटेड यहाँ पर ये क्वेश्चन है। Establishment of shed on large scale so that the rain water does not evaporate, या undertaking of earthworks, soil conservation, moisture and recharge underground water, या drilling deep well tube well so as to tap water as to rock strata level, या setting up a system of tanks by embanking water from seasonal rivers. तो वाटरशेड डेवलपमेंट कैसे कर सकते हो आप सेमी एरिड रीजन्स में? क्या शेड बनाकर लार्ज स्केल पर, जिससे जो रेन वाटर है इवोपरेट ना हो पाए। देखिए ये पानी है, अब आप कितना यहाँ पर शेड से लगाएंगे जिससे ये इवोपरेट नहीं हो पाए, तो काफी खर्चा देखने को मिल जाएगा। या undertaking of earth works, soil conservation, moisture and recharge underground water. तो यहाँ पर अर्थ वर्क करना पड़ेगा, सॉइल को कंजर्व करना पड़ेगा, मॉइस्चर को और अंडरग्राउंड वाटर को रिचार्ज करना पड़ेगा। थर्ड में ड्रिलिंग डीप ट्यूबवेल्स, यहाँ पर बहुत गहराई में जाकर ट्यूबवेल्स की खुदाई करनी पड़ेगी, जिससे जो टैप वाटर है वो क्या है as to tap water as the rock strata level तक चला जाए। या फिर सेटिंग अप, ये काफी खर्चा इसमें भी हो जाएगा, setting up a system of tanks by embanking water from seasonal river. तो सीजनल रिवर से पानी लेकर क्या है यहाँ पर टैंक्स में भरकर इसकी इम्बैंकिंग कर दिया जाए, बाउंड्री कर दिया जाए, तो ये सुटेबल तरीका है। तो ये आईएएस प्री 1994 में आया था, तो ये बेस्ट सुटेबल मेथड है, इसमें खर्चा तीनों के मुकाबले यहाँ पर कम होगा। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many districts in India are included under the desert development programme. जब ये क्वेश्चन आया था आरएएस प्री 1993 में, तो इसका करेक्ट आंसर था 21 डिस्ट्रिक्ट। 21 जिलों में ये डेजर्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया गया था। अगर आज प्रेजेंट की बात करें तो नियरली ये 40 डिस्ट्रिक्ट में प्रोग्राम हो गया है। अब बढ़ गए हो तो कह नहीं सकते, 40 डिस्ट्रिक्ट और 7 राज्यों में, 40 डिस्ट्रिक्ट और 7 राज्यों में ये डेजर्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम देखने को मिलता है। 7 राज्यों में कौन-कौन है आपका? राजस्थान, गुजरात, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, हिमाचल और कुछ पार्ट देखने को मिलेगा आंध्रा और कर्नाटका का। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन डी होगा और 40 डिस्ट्रिक्ट याद रखना, 7 राज्य याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the following statements and select the correct answer using the codes given below. Inland waterways are not well developed in India, ये बिल्कुल सत्य है। Most part of India receives rainfall only for 4 months in a year, ये भी सही है। कम बारिश होती है, इसकी वजह से इनलैंड वाटरवेज भारत में ज्यादा डेवलप नहीं हो पाते। करेक्ट आंसर हो जाएगा both A and R true and R is the correct explanation of A, A is the correct answer. Next question है, चेरापूंजी कहाँ है? अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पर हिल पूछ ले तो चेरापूंजी मेघालय में तो सब बता देंगे। अब मेघालय में भी आपको पहाड़ी बतानी है, तीन पहाड़ियां, गारो, खासी और जयंतिया। गारो, खासी और जयंतिया, इन तीनों पहाड़ी में से कौन सी पहाड़ी पर है चेरापूंजी? तो चेरा चेरापूंजी आपको सेंट्रल वाली पहाड़ी पर, खासी पर देखने को मिल जाएगा। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? खासी पहाड़ी, option C the correct answer. Chhattisgarh PCS pre 2019 में आया था, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, मार्क कर लेना, इंपॉर्टेंट ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following places has the lowest rainfall during the south west monsoon? South west monsoon से किस जगह पर कम वर्षा देखने को मिलती है? तो हमने बताया चेन्नई में ज्यादा वर्षा किससे होती है? जो नॉर्थ ईस्ट मानसून होता है उससे ज्यादा देखने को मिलती है, तो साउथ ईस्ट मानसून से इन चारों में चेन्नई में कम देखने को मिलती है, कोलकाता, बेंगलुरु, दिल्ली के मुकाबले। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलते हैं आगे, अब देखते हैं India's northern plain gets winter rainfall due to. जो भारत का उत्तरी मैदानी क्षेत्र है यहाँ पर वर्षा देखने को मिलती है, विंटर रेनफॉल, सर्दियों में वर्षा देखने को मिलती है, अभी भी देखने को मिल रही है। सर्दियों में वर्षा किस कारण होती है? यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, western disturbance, monsoon in Bay of Bengal, monsoon in Arabian Sea, retreating monsoon. तो ये पश्चिमी विक्षोभ वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से यहाँ पर वर्षा देखने को मिल जाती है। जो मेडिटेरेनियन सी है, मेडिटेरेनियन सी यहाँ पर कैसी कंडीशन बन जाती है, यहाँ पर स्टॉर्म वाली कंडीशन देखने को मिल जाती है। तो इसकी वजह से यहाँ पर जो वेस्टर्लीज होती हैं, वेस्टर्लीज ये इधर की तरफ आती हैं, तो भारत का जो ये उत्तरी उत्तरी क्षेत्र है, उत्तरी क्षेत्र, यहाँ पर वर्षा देखने को मिलती है नदर्न प्लेन में। किसकी वजह से? वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की जगह से यहाँ पर वर्षा देखने को मिलती है। अब हम यहाँ पर ही पूछ लें आपसे कि तमिलनाडु में सर्दियों में किसकी वजह से वर्षा देखने को मिलती है, तो तमिलनाडु में देखने को मिलती है उत्तर पूर्वी मानसून की वजह से, नॉर्थ ईस्ट मानसून की वजह से तमिलनाडु के तट पर वर्षा होती है। तो दोनों याद रखना, उत्तरी मैदानी भाग में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, पश्चिमी विक्षोभ की वजह से, पश्चिमी विक्षोभ की वजह से, और यहाँ पर किस वजह से, तमिलनाडु में किस वजह से, उत्तरी पूर्वी मानसून की वजह से, उत्तरी पूर्वी मानसून, दोनों चीजें याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये अच्छा क्वेश्चन है, which one of the following regions of India receives winter rainfall. शीत ऋतु में वर्षा देखने को मिल जाती है किस क्षेत्र में? उड़ीसा, कर्नाटक, पंजाब, तमिलनाडु, अरुणाचल, बिहार, तमिलनाडु, कर्नाटक। आरएएस 1999 में एक क्वेश्चन आया था। तो इसमें जो सुटेबल प्लेस है वो सुटेबल प्लेस बी होंगी, क्योंकि पंजाब में अभी हमने बताया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से और तमिलनाडु में नॉर्थ ईस्ट मानसून की वजह से वर्षा देखने को मिल जाती है। अच्छी खासी लेवल पर वर्षा होती है इन दोनों जगह पर। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सुटेबल आंसर है। Winter rainfall in Tamil Nadu, Tamil Nadu में जो शीत ऋतु में वर्षा देखने को मिलती है किसकी वजह से? नॉर्थ ईस्ट मानसून की वजह से, उत्तर पूर्वी मानसून की वजह से। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट यहाँ पर एजर्शन दिया है, north plains of India receive some rainfall in winter, ठीक है, नदर्न प्लेन में वर्षा होती है विंटर में, बिल्कुल सत्य है। North east monsoon is active in winter, ये भी बिल्कुल सत्य है, दोनों सत्य हैं, both A and R correct है, लेकिन आर जस्टिफाई नहीं कर रहा है, एक्सप्लेन नहीं कर रहा बी को, क्योंकि जो नॉर्थ ईस्ट मानसून है वो तमिलनाडु में ज्यादा वर्षा करता है, नदर्न प्लेन में कौन करता है? वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। तो इसमें कंफ्यूज मत होना, हालांकि कंडीशन दोनों सही है लेकिन आर ए को एक्सप्लेन नहीं करता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Of the following the state which receives rainfall in winter season is, कहाँ मिलती है? तमिलनाडु के तट पर वर्षा देखने को मिलती है। Which of the following coastal region in India receives rainfall from north eastern monsoon? तो तमिलनाडु वाले तट को क्या नाम बोलते हैं, बस ये पता हो तो आपको आंसर कर ले जाओगे। इसको बोलते हैं कोरोमंडल कोस्ट। मालाबार कोस्ट तो केरल की तरफ है, ठीक है, ये मालाबार कोस्ट है। गुजरात कोस्ट में नहीं देखने को मिलती है। कोंकण कोस्ट ये वाला कोस्ट है, तो कहाँ देखने को मिलती है आपको? कोरोमंडल कोस्ट पर। करेक्ट आंसर होगा कोरोमंडल कोस्ट। नेक्स्ट यहाँ पर एजर्शन दिया गया है और रीजन भी दिया गया है। तो anti cyclonic condition are formed in winter season when atmospheric pressure is high and air temperature is low. तो इस करेक्ट स्टेटमेंट है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस हमने बताया था कहाँ, मेडिटेरेनियन सी से जो हवाएं चलती हैं वो क्या है, यहाँ पर एंटी साइक्लोनिक कंडीशन पैदा करती हैं, जिसकी वजह से भारत में विंटर में, विंटर सीजन में क्या है, बारिश देखने को मिल जाती है।
Second, winter rainfall in northern India causes development of anticyclonic condition with low temperature. ये उल्टा बोल दिया है कि जो विंटर रेनफॉल होती है उससे एंटीसाइक्लोनिक कंडीशन डेवलप होती है। ये उल्टा होता है, एंटीसाइक्लोनिक कंडीशन की वजह से विंटर रेनफॉल होती है, ना कि विंटर रेनफॉल की वजह से एंटीसाइक्लोनिक कंडीशन। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? एक true but R is false, option C is the correct answer. Next question है, which of the following areas of India receives winter rainfall. किन क्षेत्रों में भारत में वर्षा देखने को मिलती है? तो नॉर्थ वेस्ट वाले पार्ट में, जो ये उत्तरी पश्चिम उत्तर प्रदेश, पंजाब, इन, इन वाले राजस्थान के ऊपरी भाग में, ठीक है, बिहार के कुछ पार्ट में यहाँ पर वर्षा देखने को मिल जाती है नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से, ठीक है। और साउथ ईस्ट में वर्षा किसकी वजह से होती है? लौटते हुए मानसून की। तो ए और डी दोनों इसमें सत्य हो जाएंगे। नेक्स्ट है, the winter rains caused by western disturbance in north western plain of India gradually decrease from. तो सीधी सी बात है, वेस्ट में आती है तो वेस्ट से ईस्ट की तरफ वेस्टर्न डिस्टर्बेंस वाली, मानसून मत समझ लो, समझ लेना साउथ वेस्ट मानसून समझ लो। यहाँ पर बोला गया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की जो रेन होती है वो किस क्षेत्र से घटती जाती है, तो वेस्ट से ईस्ट की तरफ इसका जो इंटेंसिटी है घटती चली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, which one of the following causes is responsible for rainfall during winters in north western part of India. किसकी वजह से बारिश होती है उत्तरी पश्चिमी भाग में? तो पश्चिमी विक्षोभ वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से वर्षा देखने को मिलती है। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन सी होगा। तो आज की क्लास में हमने रेनफॉल से रिलेटेड क्वेश्चन से देखे, रेनफॉल से संबंधित क्वेश्चन से यहाँ पर देखे हैं। तो आज की क्लास में इतना ही करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम नेचुरल डिजास्टर से देखेंगे और उसके बाद फिर हम यहाँ पर मूव करेंगे सॉइल्स की तरफ, सॉइल्स और एग्रीकल्चर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं तो यहाँ पर मूव करेंगे। आज की क्लास में इतना ही, रिवीजन करते रहें और चैनल को सपोर्ट करते रहें। Thank you, have a good day.